Shashi Kapoor Kapoor खानदान के सबसे चार्मिंग हीरो रहे हैं। उनकी खूबसूरती देखकर सभी फिदा हो जाते थे, लेकिन खुद shashi kapoor का दिल एक फॉरेनर लड़की पर फिदा हो गया था और उससे शशि की केमिस्ट्री इतनी जबरदस्त बनी कि बाद में दोनों एक दूजे के हो गए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जेनिफर केंडल की। ये किस्सा है उन्नीस सौ छप्पन का, जब shashi kapoor अपने एक शो के सिलसिले में कलकत्ता गए हुए थे। shashi kapoor की मुलाकात कलकत्ता में एक विदेशी लड़की से हुई जो एक विदेश प्ले कंपनी के मालिक की बेटी थी। शुरू में तो जेनिफर ने shashi kapoor में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया, लेकिन बाद में जेनिफर को shashi kapoor से प्यार हो गया और shashi kapoor जेनिफर को देखते ही फिदा हो गए थे। स्वभाव से बेहद शर्मीले shashi kapoor को जेनिफर का हाथ पकड़ने में महीनों लग गए। बाद में जब shashi kapoor और जेनिफर को इसका एहसास हुआ तो दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया। शशि ने इसके लिए सबसे पहले अपने भाई शम्मी कपूर से मदद मांगी और इसके बाद शम्मी कपूर ने अपने परिवार को शशि और जेनिफर की शादी के लिए मनाया और इस तरह से उन्नीस सौ अट्ठावन में shashi kapoor और जेनिफर की शादी हो गई। बाद में shashi kapoor की किस्मत का सितारा हिंदी सिनेमा में भी चमका तो जेनिफर भी पृथ्वी थिएटर को संभालने लगी। लेकिन जेनिफर ने shashi kapoor को कभी ये नहीं बताया था कि वो एक गंभीर बीमारी से जूझ रही थी। बावजूद इसके जेनिफर ने घर परिवार और बच्चों की जिम्मेदारी बखूबी संभाली थी। लेकिन सात सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को जेनिफर हमेशा के लिए इस दुनिया से अलविदा हो गईं। उन्हें कैंसर था। shashi kapoor जेनिफर से इतना प्यार करते थे कि जेनिफर के निधन के बाद भी shashi kapoor ने दूसरी शादी नहीं की। जेनिफर की यादों के सहारे अपने बच्चों के साथ shashi kapoor अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। हिंदी सिनेमा के ऐसे ही किस्से जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Lehren Retro.